नमस्कार दोस्तों, JRB solution में एक बार फिर स्वागत है दोस्तों। आज हम देखेंगे प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड 2017। तो यह कांस्टेबल रिक्वायरमेंट टेस्ट 2017 का है और दोस्तों इसमें आज हम देखेंगे विज्ञान के प्रश्न। तो दोस्तों विज्ञान से, सामान्य विज्ञान से संबंधित जो भी प्रश्न आते हैं दोस्तों, वो सारे प्रश्न हम इस वीडियो के माध्यम से आपके लिए लाए हैं दोस्तों। तो दोस्तों चलते हैं आज के सेशन की ओर। तो दोस्तों हमारा पहला क्वेश्चन है स्क्रीन पर। पहला क्वेश्चन है कि पानी के शुद्धिकरण की कौन सी पद्धति कीटाणु को नहीं मारती? तो दोस्तों इसमें क्या है, नहीं मारती। पानी के शुद्धिकरण की कौन सी विधि है जो कीटाणुओं को नहीं मारती है? तो दोस्तों इसका सही आंसर क्या आ जाएगा? उबालना, आसवन और क्लोरीनीकरण। दोस्तों इन तीनों विधियों से क्या होता है, इन तीनों विधियों से पानी साफ होता है, ठीक है। शुद्धिकरण की कौन सी विधि है जो कीटाणुओं को नहीं मारती? तो दोस्तों इन तीनों विधियों से हम, इन तीनों विधियों से क्या होता है, कीटाणु मारे जाते हैं, ठीक है, पानी के अंदर के। लेकिन छानने में कीटाणु नहीं मरते, ठीक है, याद रखना, कीटाणु नहीं मारती है क्वेश्चन, तो याद रखना छानने से नहीं मरते हैं। तो चलते दोस्तों अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न है दोस्तों हमारा कि वह सर्वाधिक सुविधापूर्वक, सुविधापूर्ण दूरी जिस पर कोई व्यक्ति सामान्य आंखों से पढ़ सकता है। तो दोस्तों वह दूरी बतानी है हमें सुविधापूर्ण, मतलब आपको देखने में कोई परेशानी ना हो। तो दोस्तों वह दूरी क्या होती है? तो याद रखना दोस्तों वह होती है 25 सेंटीमीटर। कितनी होती है दोस्तों? 25 सेंटीमीटर वह सुविधापूर्ण दूरी है जिस पर कोई भी व्यक्ति सामान्य आंखों से पढ़ सकता है, ठीक है। चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट दोस्तों कि फलों के रस में मिलाए जाने वाले खमीर में होने वाले अवयवी श्वसन में शर्करा किस रासायनिक पदार्थ में बदल जाता है? तो दोस्तों याद रखना किस में बदल जाता है? एल्कोहल में। किस में बदल जाता है दोस्तों? एल्कोहल में। फलों के रस में मिलाए जाने वाले खमीर में होने वाले अवयवी श्वसन में शर्करा किस रासायनिक पदार्थ में मिलाया जाता है, बदल में बदल जाता है? तो याद रखना मिलाया नहीं, बदल जाता है। तो किस में बदल जाता है? एल्कोहल में बदल जाता है, याद रखना दोस्तों। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न क्या है दोस्तों? अगला प्रश्न है दोस्तों हमारा, वो कहता है कि चुंबक का वह महत्वपूर्ण गुण जिसका उपयोग नाविकों तथा यात्रियों द्वारा प्राचीन काल में किया जाता था, किया जाता रहा है। तो दोस्तों चुंबक किस गुण? तो चुंबक का प्रतिकर्षण गुण, प्रेरणा का गुण या आकर्षण का गुण या दिशा संबंधी गुण। आपको बताना है कमेंट्स बॉक्स में कमेंट करके दोस्तों। तो दोस्तों इसका सही आंसर क्या आ जाएगा? इसका सही आंसर आ जाएगा दिशा संबंधी गुण, क्योंकि दोस्तों इसमें आ, लिखा ही है, यहाँ से हम समझ सकते हैं कि चुंबक का वह महत्वपूर्ण गुण जिसका उपयोग नाविकों, मतलब नाव चलाने वाले समुद्र में या नदी में पानी में नाव तथा यात्री यात्रा करने वाले प्राचीन काल में किया जाता था। तो दोस्तों वो दिशा देखने के लिए किया करते थे, दिशा संबंधी गुण से। ठीक है, चलते दोस्तों अगले प्रश्न की ओर। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है दोस्तों, ऐसे क्वेश्चन एमपी MP constable परीक्षा में पूछे जाते हैं। तो आप याद याद रखना दोस्तों, यहाँ से भी हम बता सकते थे इस क्वेश्चन का आंसर, क्योंकि लॉजिकल है। नाविक यात्री मतलब नाव से यात्रा कर रहे हैं तो उनको सबसे ज़्यादा किस चीज़ की ज़रूरत पड़ती है? तो उनको ज़रूरत पड़ती है दिशा, दिशा की। तो दोस्तों दिशा में उपयोग होता होगा। ठीक है, चलते अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है दोस्तों, दिवाली के दौरान पटाखे इस्तेमाल के पटाखे इमारत के बाहर जलाए जाते हैं। दिवाली के दौरान पटाखे इमारत के बाहर जलाए जाते हैं, उनके जलने जलने के थोड़ी देर बाद हमें ध्वनि सुनाई देती है, ऐसा क्यों होता है? तो याद रखना दोस्तों, ध्वनि तरंग की तीव्रता समान होती है परंतु आवृत्ति भिन्न होती है, या प्रकाश ध्वनि से तेज यात्रा करता है, या हमारे कान ध्वनि सुनने से ध्वनि सुनने में अधिक समय लगाते हैं, या ध्वनि प्रकाश की तुलना में तेज़ी से यात्रा करती है। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? तो दोस्तों आपको कमेंट्स बॉक्स में कमेंट करके बताइए जल्दी जल्दी इसका सही आंसर क्या आ जाएगा दोस्तों। तो दोस्तों इसका सही आंसर आ जाएगा प्रकाश ध्वनि से तेज यात्रा करता है। ये हम पहले भी क्लास में पढ़ चुके हैं। ठीक है, तो दोस्तों कब क्लास में? तो ये हम नाइन्थ एट्थ क्लास में पढ़ चुके हैं पहले। ठीक है, चलते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न क्या कहते हैं दोस्तों, हमारा नेक्स्ट प्रश्न है, उसकी पहचान कीजिए जो कि पशुधन का भाग नहीं है। तो दोस्तों इसका सही आंसर क्या आ जाएगा? मोर आ जाएगा। मोर हमारा राष्ट्रीय पक्षी है। बतख पशुधन का भाग है, मवेशी है, मुर्गा है। ठीक है, मोर नहीं है। ठीक है, चलते अगले प्रश्न की ओर। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है जो हमारा, पशुओं में ना पाए जाने वाले ऊतक का नाम बताइए। तो जो पशुओं में नहीं पाया जाता है वो ऊतक, तो याद रखना दोस्तों बसीय ऊतक पशुओं में पाया जाता है, पश्च तंतु पाया जाता है, संयोजित ऊतक पाया जाता है लोगों। लेकिन जो दोस्तों विभाज्य ऊतक ऊतक होता है जो वो पशुओं में नहीं पाया जाता है। हमारा सही आंसर क्या आ जाएगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर दो हमारा सही आंसर आ जाएगा, विभाज्य ऊतक ऊतक पशुओं में नहीं पाया जाता है। ठीक है, चलते दोस्तों अगले प्रश्न की ओर। वीडियो अच्छा लग रहा है तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब अवश्य करें और अपने फ्रेंड्स ग्रुप में शेयर करें दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हैजा किसके कारण होता है? तो दोस्तों सारी बीमारियां और उनके कारण और वो किससे होते हैं ये जरूर पढ़ के जाइएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों। तो दोस्तों किसके कारण होता है? जीवाणु के कारण होता है। हैजा होता है जीवाणु के कारण, याद रखना, लास्ट ईयर एग्जाम में पूछा गया प्रश्न है। चलते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, जब सोडियम क्लोरीन के साथ अभिक्रिया करता है तो सोडियम क्लोराइड का निर्माण होता है। अभिक्रिया में ऊष्मा, तो दोस्तों क्या होता है? विनिमय नहीं होता, अपघटित नहीं होती, विकसित होती है और अवशेषित होती है। तो दोस्तों इसका सही आंसर क्या आ जाएगा यहाँ पर? विकसित होती है। ठीक है, अभिक्रिया क्या होती है? विकसित होती है। कब? ये केमिस्ट्री का प्रश्न है। तो जब सोडियम क्लोरीन के साथ अभिक्रिया करता है तो सोडियम क्लोराइड का निर्माण होता है। यहाँ पर अभिक्रिया, अभिक्रिया में ऊष्मा क्या करती है? तो अभिक्रिया में ऊष्मा विकसित होती है। ठीक है, चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है दोस्तों हमारा, ब्रॉयलर चिकन क्या है? तो दोस्तों ब्रॉयलर चिकन क्या है? तो दोस्तों याद रखना, विटामिन से भरपूर संपूरक के साथ पर्याप्त मात्रा में वसा एवं पर्याप्त कार्बोहाइड्रेट कार्बोहाइड्रेटों से भरपूर प्रोटीन है। ठीक है, याद रखना ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर आएगा। ठीक है, ब्रॉयलर चिकन का पूछा गया है। ठीक है, चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है दोस्तों कि चार कक्षित हृदय वाले सरीसृप का नाम लिखिए। तो दोस्तों इसका सही आंसर है मगरमच्छ, याद रखना। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला प्रश्न है दोस्तों, हृदय धमनियां तथा शिराएं एक साथ कार्य करते हैं, यह संगठन के किस स्तर का उदाहरण है? तो दोस्तों याद रखना यह अंग प्रणाली का। ठीक है, ये किसका है? अंग प्रणाली का है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है दोस्तों, एड्स के द्वारा संचारित नहीं हो सकता। तो एड्स किसके द्वारा संचारित नहीं हो सकता? तो दोस्तों याद रखना, लैंगिक संपर्क, स्तन आहार, स्तन्य आहार और रक्तदान, रक्तदान से। तो दोस्तों इसका सही आंसर है गले लगने से एड्स नहीं होता है। ठीक है, चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। दोस्तों प्रश्न क्या कहता है हमें सिर्फ यही समझ, समझना है। तो दोस्तों आज का अंतिम प्रश्न है, सूक्ष्मजीव जो शर्करा के एल्कोहल में परिवर्तन में खमर, खमीर कर्मक की तरह कार्य करता है। तो क्या है दोस्तों वो? तो वो है खमीर ही है। क्या है? खमीर है सूक्ष्मजीव जो शर्करा के एल्कोहल में परिवर्तन में खमीर कर्मक की तरह कार्य करता है। तो कौन है वो? खमीर ही है। ठीक है, चलते हैं अगले प्रश्न की। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। वीडियो अच्छा लगे, अच्छा लग रहा होगा दोस्तों तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब अवश्य करें और अपने फ्रेंड्स ग्रुप में शेयर करना मत भूलिएगा दोस्तों। और कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताइएगा कि दोस्तों आपको किस प्रकार का वीडियो चाहिए। चलते हैं दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। आज के लिए इतना ही दोस्तों। Thank you, thank you for the watch.